आप सब को सोगते हैं, आज हम करने रेकॉरिंग 22 नवम के शुरी बरतान की एक शब्द है जिसको कहते हैं आई और ये शब्द हर चीज़ को हल्पी कर सकता है और ये ही शब्द हर चीज़ में बाधा ये प्रॉलम बिला सकता है तो आज परमाताव पिता हमें इस शब्द के सही उचारण नहीं लेकिन शब्द के सही जगा पर इस्तमाल करने को हमें समझा रहे हैं कैसे करना है तो देखें मैं शब्द या आई शब्द को किस तरीके से इस्तमाल किया सकता है परमादर कहते हैं मैं शप्त की स्मृति द्वारा अपने ओरिजनल सरूप में स्थित होने वाले मैं शप्त की स्मृति द्वारा दिन पर हम मैं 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 कहते रहते हैं हर चीज के लिए मैंने यह सोचा है मेरे हिसाब से यह करो तो मैं जाओंगा, मैंने करना है, मुझे पता है औरिजिनल सुरूप में स्थित होने वाले देहे के बंधन से मुक्त भावा मैं शक्ति स्मृति द्वारा अपने औरिजिनल सुरूप में स्थित होने वाले देहे के बंधन से मुक्त भावा तो हमारा ओरिजिनल सुरुप के है जैसे हम मैं बोलते हैं तो ये फिजिकल फॉर्म याद आती है लिक्ति परमात्मा हमें स्पिरिश्टर्शल फॉर्म की याद राते हैं कि इस फिजिकल फॉर्म को तुम लिमिटिट जानते हो लेकिन एक infinite, बेहत की non-physical form है, जिसको हम soul कहें या आत्मा कहें, वो अगर उसको मैं माने, तो बहुत फाइदे हो जाते हैं, तो देखें, क्या-क्या फाइदे हैं, थोड़े फाइदे भी काउंट करेंगे आपर, और सब हमें दूसरी तरफ से, अगर हम शरीड मांगने चलें मैं को, तो उसका नुकसान क्या होता है, परमातर कहते हैं, एक मैं शब्ध ही उड़ाने वाला है, और मैं शब्ध ही नीचे ले आने वाला है, जैसे ही first case, जैसे मैं अपने आपको आत्मा समझो, तो मेरा किसी के साथ में कोई इर्शा, कोई ग्रिणा, कोई नफरत नहीं है, हम सब आक्टर्स हैं, अपने अपने भागे, अपने करमों से हमें चीज़ हैं, और उसके हिसाब से ना हमें इर्शा हो सकती है, ना करें ना हो सकती है, हमारा सारा फोकस हमारे करमों पर आ जाता है, लेकिन जैसे हम अपने आपको शरीर समझते हैं, तो महीं पर तुलना शु गुजागर है यह जेतना आत्मा के कुर्ण और शक्तियों की प्रतिजादा खोजागर आत्मा के कुर्ण शक्तियां हो गें नमरता देहरता पवितरता साथ की सैन शीनत दो अर्सेर्ड के गढ़ होगे कद्ध हो गया गोरा काल जोरा अमीर करीब तो अब choice हमारे पास में किसको हमें मैं समझ रहे चलना है मैं आत्मा समझ करके चलना है कि मैं शरी समझ करके चलना है तोनों में बतर है और उससे feelings चेंज जाती है भावनाई चेंज जाती है और रिष्टे चेंज जाती है ये इतना गहरा प्रमास्तर है इतना कहरा ही एक शब्द है और ये एक शब्द ही मैं या आई हर चीज़ आमरी लाइफ में चंज़का देता है एक शब्द आई से ही रिष्टे बन जाते हैं और एक शब्द आई से ही रिष्टे डूर जाते हैं एक जगा नमरता होती है और दूसरी जगा मैं का शिप्त का गरारत हम देह के अनुसार ले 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 तो फिर वहाँ पर अभी मान आ जाता है तो इसलिए परमातर केते हैं मैं कहने से ओरिजिनल निराकार सुरूप याद आ जाए मेरा ओरिजिनल सुरूप क्या है सुक्षम आत्मा इंफनेट एनेजी विहत की शक्ति यह नाच्रल हो जाए देह भान का मैं समाप्थ हो जाए देह और देह से रिलेटेड़ चीज़ों का जो अंकार है मर पस पर इसको हमने चुटा मैं कहेंगे चुटा मैं समझ करके वेकास हम शरीर नहीं है तो मैं समाप्थ हो जाए तो देह के बंधन से मुक्त बन जाएंगे जहातर छगड़े जहातर लड़ाईयां जहातर वहस्वाजी क्यों होती है कि हमें अहुकार होता है हम सुक्षम में अगर देखें तो हम लिमिटेड़ चीज़ों के पीछे हम आपस में अगर इस शरीर से रटाच हो जाए तो जो भी शरीर की चीज़ें वस्तू हैं अगर वो चीज़ें हमसे चीनी जाए या हमें उसकी प्राप्ती ना हो और हमारी रिस्पेक्ट उसके हिसाब से अगर कम हो जाती है अगर हम सोचते हैं वैसे या हमारी इज़त या हमारी वाल्य बन जाते हैं बंधन के समझ से गते हम आंकार में आकर जिसको हम कुछ कह राए लटा सीधा हमारे बारे बार पार एंदाँ, अधा से क्सा सोग रहते हैं एनर्जी हमारी फोकस होने चीए उस काम पर जब पर हमें आज जीना है खोशी-खोशी लेकिन किसी को तुख देंगे तो परमानतर कहते हैं वो तुख वापस आता है वो तुख हमारे अंतर रहे जाता है जोनकि जेनरेट हमारे मन के इंदर हो ना तब ही तो किसी हो दिया हमने उसने आपको कुछ का आपने उसको कुछ का आंकार में कर गए और फिर वो आपको ताने मारे आपने उसको ताने मारे उसने आपको भुरा बला का आपने उसको पती पूरी भावनाय रखी जीवन भर या दिन भर या महीने बर या हवते बर और उसने आपको पती रखी तो मैं निराकारी आत्मा हुआ है, मेरी रिस्पेक्ट, मेरी मेरी इ्जट, मेरे गुनों पर है, मेरी शक्तियों के उपर है मेरी सैन शक्ति के उपर है सामना करने के शक्तियों के उपर है और यही मेरे qualities है नमरता मेरे लिए जादा important है humility as compared to धनसंपत्ति यह चीज भी वापस आजाती है आपकी भरपूरता भी बजाती है लोग भी relationships भी आपके close आते है कल का बरदा नगर आपको यादे उसलिए परमना करते हैं लेकिन मैं नेरा कारी आत्म हूँ जब यह स्मृति आती है तो देवान से परे हो हूँ कर्म के संबंद में आएंगे देए के आंकार से परे हो जाते हैं अगर भासे आतिबक संबं से बात कर पाते हैं रेस्पेक्टफल भी से आपस मेंם रिलेश्ट कर बाते हैं बंदन में नहीं आएंगे हममें अचछी और बेटर कंपिनी में काम करते हो आप कहने हो पहार से अक्षी और बेटर अमनी हों आप इसके बारे में और गहराई से सोल कौशिस के बारे में सीख सकते हैं ब्रहमा कुमारी चाकर करें हमश्यांति